बिना अवन बिना चीज़ के बनाएँगे पिज़्ज़ा। बनाने में आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी। इसे देखकर कोई नहीं कह सकता कि बिना चीज़ के बनाया है। हाय एवरीवन, मैं हूँ वर्षा। आज बनाएँगे पिज़्ज़ा। वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले पिज़्ज़ा का आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे। इसके लिए बोल में लें थ्री फोर्थ कप मैदा। ग्राम्स में मापा जाए तो 120 ग्राम मैदा है। बीच में थोड़ी जगह बनाकर डालिए वन फोर्थ कप दही, one fourth teaspoon baking soda, one fourth teaspoon baking powder, एक टीस्पून चीनी। चीनी को पाउडर बनाकर यूज़ किया है। वन फोर्थ टीस्पून नमक, एक टीस्पून घी। सभी INGREDIENTS को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसका आटा गूंद कर तैयार करना है। गूंदते समय आटा सूखा लगेगा। एक चम्मच पानी मिलाएँ। पिज़्ज़ा के लिए सॉफ्ट आटा तैयार करना है। ज़रूरत लगे तो आधा चम्मच पानी और मिला सकते हैं। एक घंटे के लिए ढककर रखिए। जब तक आटा रेस्ट करेगा, Pizza Sauce बना लेंगे। चाहे तो रेडीमेड Pizza Sauce भी यूज़ कर सकते हैं। Pizza Sauce की जगह पर टमाटो केचप भी लिया जा सकता है। मैं आपको होममेड Pizza Sauce बनाकर दिखाऊंगी। पैन में लेंगे एक कटी हुई प्याज, छः से सात लहसुन की कलियां, एक टमाटर, अदरक जो कि तीन से चार छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है, आधा कप पानी। इसे पाँच से सात मिनट के लिए उबलने दें। जब पानी सूख जाए तो ठंडा करके पीसें। फाइन पेस्ट तैयार करना है। इसमें टमाटर, प्याज या लहसुन के टुकड़े नहीं होने चाहिए। वापस उसी पैन में लेंगे दो बड़ा चम्मच तेल, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। गैस को इस समय धीमा रखिए, फ्लेम ज़्यादा होगा तो मिर्च जल सकती है, जिसके कारण टेस्ट ख़राब हो सकता है। साथ में ही डालिए तैयार पेस्ट जो अभी पीसा था, आधा कप पानी। जिस जार में हमने पीसा था उसी में पानी लिया है ताकि पेस्ट अगर रह गया तो निकल जाए। वन फोर्थ टी स्पून नमक, एक टीस्पून चीनी का powder, one fourth teaspoon oregano, दो चुटकी के करीब पिज़्ज़ा सीजनिंग डालकर मिक्स कर लेंगे। इसे कुक कीजिए जब तक किनारों पर हल्का सा तेल ना दिखाई दे। पाँच से सात मिनट का टाइम लग सकता है। ऑयल का सेपरेट होना इंडिकेट करता है कि सॉस कुक हो चुका है। बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बिना चीज़ के पिज़्ज़ा बनाना है तो अब इसके लिए वाइट सॉस बनाएंगे। पैन में लेंगे एक चम्मच देसी घी, एक चम्मच मैदा। इसे धीमी आंच पर भूनें, ये जलना नहीं चाहिए, बस थोड़ा कलर चेंज करना है। घी की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं।
आधा कप दूध, वन फोर्थ कप पानी मिलाकर मीडियम फ्लेम पर पकाएँ। लगातार चलाते रहिए, इसमें गांठें नहीं होनी चाहिए। मैदे के कारण अगर गांठें लगे तो चम्मच से दबाकर मिटाएँ। इस कंसिस्टेंसी का सॉस तैयार करना है। फ्लेवर के लिए वन फोर्थ टी स्पून नमक, वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाला है। इसे भी बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। Pizza Sauce बनकर रेडी है, वाइट सॉस भी बनकर रेडी है। अब पिज़्ज़ा की तैयारी शुरू करते हैं। कढ़ाई में दो कटोरी नमक लिया है। इसका कलर थोड़ा रेड लगेगा क्योंकि मैं यही नमक केक बनाने के लिए भी यूज़ करती हूँ। गैस इस समय मीडियम फ्लेम पर है। स्टैंड रखिए, अगर नहीं है तो कटोरी भी रख सकते हैं या कुकर में जो स्टैंड आता है वो भी रख सकते हैं। प्लेट से कवर करके 10 मिनट के लिए प्री हीट करना है, यानी कि गर्म करना है। जब तक पिज़्ज़ा को असेंबल करेंगे, बोर्ड पर Maida स्प्रेड करें। तैयार आटा जो गूंद कर रखा था इसने काफ़ी रेस्ट कर लिया है। एक घंटा हो चुका है। इसे पतला बेलना है, मोटा नहीं रहना चाहिए। Pizza बेक करने के लिए केक टिन यूज़ करने वाली हूँ। आप इसके लिए पिज़्ज़ा ट्रे भी ले सकते हैं। ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि पिज़्ज़ा इस पर चिपके नहीं। दबाकर थोड़ा स्प्रेड करेंगे। जिस साइज़ की प्लेट है उसी साइज़ का Pizza बेस होना चाहिए। कांटे वाली चम्मच से छेद कर ले, वरना बेक करते समय ये फूलेगा। Pizza Sauce को पूरे बेस पर स्प्रेड करें। इसके ऊपर व्हाइट सॉस लगाएँगे। सब्जियों को भी अरेंज कर लेंगे। यहाँ पर लंबाई में कटी हुई शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज ली है। स्वीट कॉर्न और ऑलिव्स भी लिए जा सकते हैं। ऊपर से थोड़ा व्हाइट सॉस डालें, इससे Melted Cheese वाला टेक्सचर आएगा। स्प्रिंकल कीजिए एक चुटकी ऑरिगेनो, एक चुटकी चिली फ्लेक्स, Pizza सीजनिंग। अगर अवन में बेक करना है तो 180 डिग्री पर 15 मिनट का टाइम सेट करें। यहाँ पर कढ़ाई में बनाने वाले हैं तो मीडियम फ्लेम पर 20 से 25 मिनट का टाइम लगेगा। मैंने 25 मिनट के बाद चेक किया, Pizza बनकर रेडी है। दिखने में काफ़ी टेम्पटिंग है। टिन का बेस अलग कर दें। Pizza तो बना लिया, चलिए इसे कट करके देखते हैं। आसानी से कट हुआ। इसे देखकर कोई नहीं कह सकता कि बिना चीज़ के बना है। पलट कर देखें तो क्रस्ट क्रिस्पी है। Pizza बेस की ब्राउनिंग भी अच्छी तरह से हुई है। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। फ्यूचर में भी इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में ही दिखेगी एक घंटी, उस घंटी को भी दबाइए। घंटी को दबाने से ये होगा कि मैं जब भी नया वीडियो डालूँगी तो आपके पास आएगा नोटिफिकेशन, आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Till then stay tuned. Thanks for watching.